बात है हम भी तेली हैं तो हमारी रिस्तेदारी कोई बनाया होगा लग रहा है और यह तेंपल आइजिंग जो उपर वाली पार्ट है वह बाद में रिस्तरीशन करा रहा है और नीचे बारी बहुत ही पुराना लग आप देखाऊगा नीचे बारी पार्ट कि यहां पाख यहां पर बहुत उचाई पर बना हुआ है यह फोट का सबसे उचे इमारतों में से इस मंदिर का नेमार एक तेल वैपारी द्वारा हुआ था शाशन काल में दर बात है हम भी तेली हैं तो हमारी रिष्टेदारी कोई बनाया होगा लग रहा है यह आपको एक कला देखेगी मूर्तियों की कला है लेखावट है और यह नौर्थ साउथ की कला के कमबिनेशन में नीचे वाली बहुत ही पुराना लग रहा आप देखावगा नीचे वाली पार्ट और यह जो खिला क्या सबसे उन्चा 30 मिटर का टेंपल है और तेली जो तेल कारवार है वह तेल की जो बैपारी तेल की कारवार उन लोग ने इसके उनकी कालेक्शन से कंट्रिबुशन से भी बना है तो इसलिए उसको तेली मंदीर बोला जाता है और जो एंट्री करोगे दोना साइट में नर्थे क्या है दोना साइट में इस साइट और इस साइट में दोना साइट में है अभी इसके मंदीर में अंदर कॉम अभी भी आप अंदर सुन सकते हूं चिमका दोड़ो आवाज सुन से तो हो बहुत है बहुत तर है पूरा आप वो लाइन में बैठें बहुत तर इस साइट और इस साइड है हाँ फिर पर एक चीज अच्छा है कोई डिस्टब नहीं करता उनको तो वह उनके बाद आप आरहम से वह भी है और हम भी है तो वही कोई को जिस्टन्स करना है साथ में हम लोगों को तो यह जो आप आठ देख रहे हो बहुत ही बहुत ही कलाकारी से बना हुआ है और आप यहां से देख से नौर्थ साउथ की जो आठ है उसके कंबिनेशन में बना है तो यह एक यूनिक इंडिया की यूनिक मंदिर से मिलेगा आपक तो आपको एक्स्टर टिकड नहीं लाना पड़ेगा तो उसी में से हो जाएगा अपको आपको घ्राइब करना है तो हम एक आपको चारतर से भी दे सकता हूं चारतर से आप लाए यहां पर बहुत सारी ठोटे च्टे आर्ट बने हैं भगवानों के उर्थी अग्रावना है और यहां पर रखी क्या किस है अंदर जाने वाले के लिए नहीं पदा लिए उसका है और लगता है हमने सही किया सुबह आगे कि बहुत कम टुरिस्ट हैं तो आपको इजी ली एक्सप्लोर कर सकते हो और मॉनिंग अब करीब 6-7 बज़ा सकते हो बारा वज़े तक आप यहां पर भूम सकते हो करीब करीब बहुत ही अच्छा लगेगा अब हमारे जो जनी था पोड का जो स्थी हमारे जो पोड का जनी था वह अलमस्त खतम हो गया है हमने अलमस्त सारे जो में टूरिस कुम दिया है